Welcome to study channel में नाम है महम्मत कैसर बात करेंगे इस बार CTET के exam में कौन-कौन से सवाल पूछे जा रही है किस level का question आ रहा है यदि आप CTET exam देने वाले हैं 2022-2013 तो इस वीडियो को जुरू देखिएगा आपको काफी हत्तक idea हो जाएगा तो देख सकते हैं छात्रों ने बताया है जिन्होंने paper दिया 28 December को कि किस प्रकार से और कहां कहां से सवाल पूछे गए तो RTE 2009, New Education Policy 2020 से काफी सवाल पूछे गए और CDP के सवाल बिलकुर normal हैं जैसे आते थे उसी प्रकार के थे चाहे हो चमास्की का question हो यहां से सवाल आ रहे हैं और यह question काफी हद तक सभी सिफ्ट में देखने को मिले हैं वहीं पर बात करें प्रयावरण अध्यान से पूछे गए सवालों की तुद्वनी painting से सवाल है vitamin C से संबंदित question कुछे जा रहे हैं आप लोग इन topics को जरूर prepare करके जाएए मोर से संबंदित प्रश्ण हैं टाइगर संबंदित प्रश्ण सामाजी कीट घर से संबंदित हाथी संबंदित मेंडल से संबंदित अनुवान शिक्ता और अंजेब से संबंदित और जो पेड़ागोजिकल सवाल है इवियस वाले ये पूछे गए हैं देख सकते हैं इस पेपर में भी संबंद में खबर निकल कर आई हैं कि बाल विकास तो आसान रहा बाल विकास जैसे आता था वैसा ही रहा लेकिन जिनका अंग्रेजी था ऐसे छात्र काफी उलजी क्योंकि काफी ट्रिकी कोश्चन इस बार इंगलिस के पूछे गए थे बाकि सब्जर्ट नॉर्मल थे जिस प्रकार पिछली बार पेपर हुआ था हाला कि उससे पहले जब ओफ-लाइन एक्जाम होते थे तो पैटर्न बिल्कुल फिक्स था और कोश्चन और भी जादा इजी हुआ करते थे पिछली बार से पेपर के लेवल में उच्छाल देखने क जो मिला है लेगिन पिछली बार जो ऑन्लाइन एक्जाम था और इस बार का एक्जाम है इसमें लेवल जो है वो बिल्कुल सेम ही दिख रहा है सीटेट का पूरा सेडूल भी जारी हुआ है आगर डिसस करेंगे देख सकते हैं परिछार्थी ने बताया यहां पर कि बाल वि प्रस्णों को आसानी से हल कर लिया गया बाल विकास के प्रश्ण भी आसान रहें अंग्लेजी मेट्री की प्रश्णों को हल करने में काफी माथा पच्ची करनी पड़ी तो सेटेट का एक्जाम सुरू हो चुका है लास्ट पेपर साथ फरवरी तक जा रहा है आप लोग प जुनिर वाला वो कठिन देखने को मिला है तारकिक प्रश्ण इस बार काफी पुशे जा रहे हैं इसकी प्रैक्टिस आप लोग जरूर करके जाएगा गाजधानी के सोलक केंद्रों पर बुधवार को होई सेटेट के परिच्चा में विग्यान अंग्रेजी इतिहास और घुगल के प्रश्ण ने काफी उलजाया इवियस के तार्गिक प्रश्ण ने भी अभ्यरतियों को खूब छकाया अभ्यरतियों को इन्हें हल करने में सम समय लगा वंदना दिवेदी प्रियागराज इन्होंने बताया है फिर सवर अपसिंग ने बताया कि दोनों पालियों के प्रश्ण पत्र में डेड़ेड़ सो सवाल पूशा कहते भूगल के प्रश्ण काफी कठिन थे हल करने में काफी समय लगा फिर यहां पर देखिए सव पालों ने उल्ठाया तो पेपर 2 का जो सस्टी था वो काफी कठिन आया इस बार तो आप लोग इसका ध्यान रखिएगा और सोसल साइंस के प्रश्ण घुमावदार थे यहां पर फिर एक छात्र ने बताया है और कई छात्रों के प्रश्ण ऑनलाइन एक्जाम होने की वज पैसेस पूछे जाती हैं और 15-15 सवाल आपको पैसेस से देखने को मिलते हैं तो प्रैक्टेस जरू करके जाएं देखते हैं एक्जाम का सेडूल जो सीवीसी ने अलान कर दिया है तो फिलहाल 28 और 29 दिसमबर दो दिनों में एक्जाम है और फिर इसके बाद सीधे आपका ए एड्मिट कार्ड जारी हो गया था इसके बाद जानकारी नहीं मिल पा रहे थी कि एक्जाम कब होगा काफी साथ परिशान थे तो आगे के सब इस सेडूल जारी होगे हैं 9 जनुरी 10 जनुरी 11 12 13 तक लगातार एक्जाम है उसके बाद फिर 17 18 19 20 फिर यहां पर गैप है और 13 जनुरी से फिर एक्जाम शरू होगे सरकेस एक्जाम आपका होगा और लास्ट पेपर 7 फरवरी को कराया जाएगा तो पहले आपका प्री एड्मिट कार्ड आएगा अभी 9 जनुरी वाले छात्रों का प्री एड्मिट कार्ड नहीं आया है आपका एड्मिट कार्ड जल्द झाल झाल